Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 12 अक्टूबर 2021 से related most important current affairs. तो दोस्तों, यह जो DailyCurrentAffairs की सीरीज है, इसमें जो लेक्चर है वो आपको डेली सुबह छह बजे उपलब्ध हो जाता है। तो आप जरूर जुड़िएगा डेली सुबह छह बजे Current Affairs की सीरीज के साथ। इस लेक्चर में हम पुराने Current Affairs का रिवीजन करने वाले हैं, तो आप जरूर ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, इसके अंत में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अगर आपको इस लेक्चर का Pdf प्राप्त करना है तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइएगा, जिसका link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और दूसरा व्हाट्सएप नंबर है सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। इसके अलावा आप Studykar को खबरिया पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का कोर्स भी मिल जाएगा, यानी ऑडियो कोर्स मिल जाएगा, जिसको आप बहुत ही कम कीमत पर परचेज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर को शुरू करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया? तो आंसर इसका 11 अक्टूबर को। दोस्तों, इसकी शुरुआत हुई थी साल 2012 से और संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य विश्व में बढ़ती महिलाओं के प्रति अत्याचारों और असमानताओं जैसे भ्रूण हत्या, दहेज प्रथा, बाल विवाह और अशिक्षा को समाप्त करना है और इनके प्रति लोगों को जागरूक करना है। अगर हम कोई भी डे पढ़ते हैं या कोई भी दिवस पढ़ते हैं तो उसकी थीम जरूर पता होनी चाहिए। तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की थीम थी 2021 की डिजिटल पीढ़ी हमारी पीढ़ी, यानी डिजिटल जनरेशन अवर जनरेशन। चलिए फ्रेंड्स, अब हम अक्टूबर माह 2021 में अब तक मनाए गए कुछ दिवस डिस्कस करते हैं। तो पहला दिवस है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, तो ये मनाया गया है 2 अक्टूबर को। इसके बाद विश्व अंतरिक्ष सप्ताह, ये मनाया गया है 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में। विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया है 5 अक्टूबर को। और भारतीय वायुसेना दिवस यानी इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया गया है? 8 अक्टूबर को। तो दोस्तों, एक और दिवस डिस्कस करते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वह दिवस है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे कि यह दिवस कब मनाया जाता है। अगर आपको इसका आंसर जानना है तो आप पिछले लेक्चर जरूर सुनिएगा, उसमें आपको इसका आंसर मिल जाएगा। दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हाल ही में किस देश के परमाणु बम के जनक डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का निधन हो गया है? तो दोस्तों, डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का संबंध कहां से है? पाकिस्तान से। तो इनका आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। दोस्तों, अब्दुल कादिर खान दुनिया भर में परमाणु तकनीक की तस्करी के लिए प्रसिद्ध रहे हैं, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अब्दुल कादिर खान का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये सबसे महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के भोपाल में, यानी डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का संबंध इंडिया से रहा है। उन्हें पाकिस्तान का रक्षक भी कहा जाता है। तो ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो डॉक्टर अब्दुल कादिर खान है उन्हें पाकिस्तान का रक्षक भी कहा जाता है।
डॉक्टर अब्दुल कादर खान को पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान ये पाकिस्तान से भी सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों याद रखना है आपको कि पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? निशान ये पाकिस्तान। और भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? भारत रत्न। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब हम बात करते हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी की। तो यह डीआरडीओ के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। कौन दोस्तों? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। अब जो आर्यभट्ट पुरस्कार है यह किसके द्वारा दिया जाता है? तो आप ध्यान से सुनिएगा, यह पुरस्कार दिया जाता है एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा। यह किस लिए दिया गया है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को? तो दोस्तों भारत में अंतरिक्ष यात्रियों के प्रचार में उनके उत्कृष्ट आजीवन योगदान के लिए यह पुरस्कार उन्हें दिया गया है। डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने मिसाइल प्रणालियों में बहुत योगदान दिया है और देश को महत्वपूर्ण रक्षा प्रौद्योगिकी में आत्मनिर्भर बनाने में उन्होंने मदद की है, इसलिए उन्हें आर्यभट्ट पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया की। तो आप इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर ध्यान से सुनिएगा। इसके वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर के सिवन हैं और इसकी स्थापना साल 1990 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। तो ये थी कुछ बातें एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अदिति माहेश्वरी को एक दिन के लिए भारत की ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाया गया, वह किस राज्य से संबंधित हैं? तो अदिति माहेश्वरी का संबंध है राजस्थान से। दोस्तों अदिति माहेश्वरी के बारे में कुछ बातें डिस्कस करते हैं। तो अदिति माहेश्वरी दिल्ली विश्वविद्यालय के मिरांडा हाउस कॉलेज से भौतिक विज्ञान में स्नातक की पढ़ाई कर रही हैं। यानी अदिति माहेश्वरी अभी एक स्टूडेंट हैं और मिरांडा हाउस कॉलेज से वो भौतिक विज्ञान में स्नातक की पढ़ाई कर रही हैं। दोस्तों उन्हें ब्रिटिश उच्चायुक्त क्यों बनाया गया है भारत में, तो आप ध्यान से सुनिएगा। साल 2017 से हर साल अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर यानी 11 अक्टूबर के अवसर पर एक अखिल भारतीय प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है, जिसके विजेता को एक दिन के लिए राजनयिक मिशन का नेतृत्व करने का मौका मिला है, मिलता है। तो इस बार अदिति माहेश्वरी को यह मौका मिला है और उन्हें भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, रिदम सांगवान और विजय वीर सिंधु ने शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप की कितने मीटर रैपिड फायर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीत लिया है? तो इसका आंसर होगा 25 मीटर। दोस्तों शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन स्थल कहाँ है? तो यह है लीमा में। और दोस्तों लीमा कहाँ है? पेरू में है, यानी पेरू देश में है लीमा शहर, वहीं पर शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है।
दोस्तों, शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत ने 16 गोल्ड मेडल सहित 40 मेडल जीते हैं। तो याद रखिएगा, यह भारत का अब तक का शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। कितने मेडल जीते हैं कुल मिलाकर के? 40 मेडल जीते हैं भारत ने, जिसमें से गोल्ड कितने हैं दोस्तों? 16 है। दोस्तों, रिदम सांगवान और विजयवीर सिंधु की भारतीय जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा भारत की मनु भाकर ने इवेंट में चार गोल्ड मेडल जीते हैं। तो दोस्तों, आप ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट डाउन कर लीजिएगा कि मनु भाकर का संबंध शूटिंग से है और उन्होंने इस इवेंट में चार गोल्ड मेडल जीते हैं। चौदह साल की नाय नाम्या कपूर ने भी अपने से अनुभवी शूटर्स को हैरान करते हुए 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। तो दोस्तों, आपको याद रखना है कि 14 साल की कौन है? नाम्या कपूर। तो उन्होंने 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों, इस शूटिंग जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा है? भारत। और दूसरे स्थान पर कौन सा देश रहा है? अमेरिका। तो ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने हाल ही में उड़ान योजना के तहत किस राज्य में ग्रीन फील्ड सिंधु दुर्ग हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों, ये इस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है महाराष्ट्र में। ज्योतिरादित्य सिंधिया क्या है? केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। तो आप याद रखिएगा, ज्योतिरादित्य सिंधिया क्या है? केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री। तो उन्होंने उड़ान योजना के तहत सिंधु दुर्ग को मुंबई से जोड़ने वाली पहली उड़ान को हरी झंडी दिखाई है। दोस्तों, उड़ान योजना क्या है? तो आप इसको बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 अप्रैल 2017 को उड़ान योजना की शुरुआत की थी, जिसका मकसद है आम लोगों को हवाई सफर की सुविधा उपलब्ध कराना। अगला क्वेश्चन है, कन्याकुमारी लौंग को भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है, ये कन्याकुमारी किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, कन्याकुमारी किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में। तो दोस्तों, आपको याद रखना है कि कन्याकुमारी किस स्टेट में है? तमिलनाडु में है। और कन्याकुमारी लौंग कन्याकुमारी के पहाड़ी क्षेत्रों में उगाई जाती है। दोस्तों, इस लौंग का उपयोग मसाले में किया जाता है। इसके अलावा इसके बहुत सारे औषधीय गुण भी हैं, तो औषधीय यानी औषधि के रूप में भी इस लौंग का इस्तेमाल किया जाता है। कन्याकुमारी लौंग की खास बात यह है कि यह अपनी सुगंध और सुगंधित तेल के लिए जानी जाती है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे रिवीजन क्वेश्चन की, और ये क्वेश्चन होंगे हमारे पिछले Current Affairs से रिलेटेड। तो दोस्तों, आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर किस ऐप को लॉन्च किया है? तो दोस्तों, यह ऐप था एम योगा ऐप। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक वर्षीय पाठ्यक्रम योग विज्ञान को शुरू करने की घोषणा की है? तो वह राज्य है दिल्ली। वैश्विक शांति सूचकांक के अनुसार दुनिया का सबसे शांति प्रिय देश कौन सा है? तो उस देश का नाम है आइसलैंड। अगला क्वेश्चन है, अंत संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार साल 2020 में भारत दुनिया में एफडीआई हासिल करने के मामले में किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों, यह पाँचवें स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन है, विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है हर साल 21 जून को। तो ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, अब हम उन प्रश्नों की बात करेंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2021 की थीम क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? तीसरा क्वेश्चन है, डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का जन्म कहाँ हुआ था? चौथा क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? और पांचवा क्वेश्चन है, मनु भाकर का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों, आप इन प्रश्नों के जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अब हम वो नाम डिस्कस करते हैं जो कल के आंसर बहुत ही सटीक और बहुत ही अच्छे तरीके से दिए हैं। और दोस्तों, ये वो लोग भी हैं जो क्लास में लगातार बने रहते हैं, तो उनके नाम आप ध्यान से सुनिएगा। रक्षा पांडे, अजीत प्रजापति, शशि कुमार, स्टार मस्ताना, विश्वास परिहार, अमन यादव, सुरेंद्र अहिरवार और मयंक गुप्ता। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप भी आंसर दीजिएगा, आपका भी नाम यहाँ पर हो सकता है। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर को खत्म करने से पहले आपको बता दें कि आप Studykar को खबरिया पर जरूर फॉलो करें। वहां पर आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स मिल जाएगा, तो उसको परचेज कर लीजिएगा, बहुत ही कम कीमत है उसकी। और आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, वहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप उनके माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं अनअकैडमी पर, तो उसके लिए आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।